ये व्यक्ति ऐसा क्यों है? मैं न जाने कितनी बार इसे टोक चुका हूं, समझा चुका हूं, किंतु कोई भी परिवर्तन इसके भीतर नहीं आ पा रहा है। भले ही कामकाजी जीवन हो या स्वभावगत स्थितियां, एक रिएक्टिव अप्रोच बारंबार हमारे मन के भीतर उस व्यक्ति विशेष के लिए निकल कर आती है, जो कहीं ना कहीं आगे जाकर फ्रस्ट्रेशन में बदलती है और फ्रस्ट्रेशन फिर एक हायर लेवल की एंगर की पोजीशंस को क्रिएट करता है। ये सारी ही जो स्थितियां हैं मन को विचलित करने वाली हो जाती है। तब तक हम किसी व्यक्ति की स्थितियों को सहर्ष स्वीकार नहीं करते और जिस दिन हम किसी भी व्यक्ति विशेष की पोजीशन को स्वीकार कर लेते हैं कि हाँ ये ऐसा है, पर्सनैलिटी यही है कि प्रत्येक व्यक्ति परिवर्तित होगा, उसके गुण धर्म अलग अलग होंगे, रोबोटिक पोजीशंस के साथ में कोई भी कार्य नहीं कर सकता। तो वहीं जब हम ये स्वीकारोक्ति लेकर चलते हैं तो कहीं ना कहीं खुद को भी हल्का फुल्का परिवर्तित करने लगते हैं और अगले व्यक्ति विशेष को भी ये इंडिकेशंस देते हैं कि हम चेंजेस लेकर आ सकते हैं और आपके साथ में बेहद आसानी से चला जा सकता है। आप हमको स्वीकार करें, हम आपको स्वीकार करें, तो जब ये रिएक्टिव पोजीशन एक्टिव पोजीशंस के अंदर बदलती है, यानी कि कहीं ना कहीं हम भी खुद को स्वच्छंद तरीके से परिवर्तित करने की ओर जाते हैं, तो पूरी ही फजा बदल के रह जाती है और जीवन का जो नज़रिया है वो इसी तरह से चेंज होता है, जिससे कि सुखद स्थितियां और सरलता जीवन में प्रवेश कर पाती है। हम मई महीने के दूसरे दिन का dainik rashifal लेकर हाजिर और उपस्थित हुए हैं। वैशाख मास चल रहा है, वहीं शुक्ल पक्ष की स्थितियां हैं, मघा नक्षत्र की स्थितियां रहेंगी, तो वहीं चंद्रमा आज पूरे दिन सिंह राशि स्थान के भीतर ही विराजमान रहने वाले रहेंगे। सूर्यदेव मेष राशि स्थान में ही विराजमान हैं। 4 मई को मंगल अपनी पोजीशंस को चेंज करने वाले हैं। ये एक अलग स्थिति, किंतु अभी अपनी उच्चस्थ स्थितियों के भीतर ही चलायमान है। शुरुआत करते हैं हम मेष राशि के साथ में। कामकाजी जीवन के अंदर जिन बदलावों की ओर आप जाना चाह रहे थे उसको एक्सेप्ट करके आगे बढ़ने के हिसाब से इस दिन को अच्छा कहा जा सकता है। तो वहीं जो भी कार्य एक अवरोध के साथ में बारंबार चल रहे थे, जहां सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा था, आज वहां सॉल्यूशन की पोजीशंस आपके साथ बनी रहेगी। इसमें कहीं पर भी इनकार करने वाली स्थितियां नहीं है। संतान पक्ष के साथ में जो सुखद समय बीता है, जो अनुभव हमने उनके साथ हासिल किए हैं, उनकी विचारधारा को पढ़ने का जो कार्य किया है, अब उसको हम एक तरह से यूसेज के अंदर लेकर आ सकते हैं कि क्या वो डिमांड कर रहे हैं और हम किस तरह से उनसे जुड़कर अपने कार्य को आगे बढ़ा सकते हैं। तो वहीं एजुकेशन लाइफ के साथ जुड़े हुए जातकों के लिए ये दिन एक कॉन्फिडेंस भरी पोजीशन को लेकर आने वाला रहेगा, जिससे कि सुधार की जो पोजीशंस आपकी एजुकेशन लाइफ के अंदर है वो बहुत अच्छे तरीके से आ सके। आकस्मिक धन लाभ व्यापारिक क्षेत्र विशेष के अंदर नए इंडिकेशंस के साथ आपके समक्ष रहेगा, जिसका बेनिफिट उठाकर हमें आगे बढ़ना चाहिए। तो वहीं वृषभ राशि, यहाँ आप देखें कि हल्के फुल्के अज्ञात भय आपको परेशान करने वाले हो सकते हैं। टेंशन्स जिनका बेस नहीं है, किंतु बेसलेस पोजीशंस के साथ में भी वो आपको सताने का कार्य कर रही है। एक बार कोई भ्रम घर कर गया तो हम उससे बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। ये पोजीशंस थोड़ा सा विचलित कर सकती है। तो वहीं नौकरी पेशा जीवन के साथ चलने वाले महानुभावों को आज अपने गुस्से को नियंत्रित करके चलना चाहिए और कहीं पर भी फ्रस्ट्रेशन बनी हुई है तो उसको मोल्ड करने का कार्य करें। ये हम समझें कि फ्रस्ट्रेशन किस वजह से है, उसकी तह तक जाके समाधान को खोजना यहाँ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। हृदय संबंधी रोगों के साथ जो भी जातक परेशान रहे हैं उनको अत्यधिक सावधानी बरतने की रिक्वायरमेंट यहाँ पर रहेगी। प्रबंधन संबंधी कामकाज के साथ में अगर आपका जुड़ाव है तो शुक्र प्रधान राशि के जातक यहाँ पर खुद पर अति विश्वास करके नहीं चलें, दूसरे लोगों की सलाह लेकर ही हमको निरंतर गतिमान होना चाहिए। इस बात को भी आप स्मृतियों में रख कर चलिएगा। माता और पिता के साथ जुड़ाव की स्थितियां बहुत अच्छे से यहाँ दिखाई दे रही है। तो वहीं मिथुन राशि, यहाँ नौकरी पेशा जीवन के अंदर जो भाग्य के साथ में जुड़ी हुई सुखद खबरें होती है वो आपके लिए निरंतर तौर के ऊपर बनी रहेगी। पराक्रम की स्थितियों के अंदर बेहतर तरीके से वृद्धि है, यानी जहां पर ऊर्जा की आवश्यकता है, जहां विद्रोह की आवश्यकता है, भले ही हम अपनी बातचीत से विद्रोह रखें या फिर अपने कर्म से विद्रोह रखें, उन दोनों के ही अंदर आपके लिए सफलता के प्रतिबिंब सामने रहेंगे। तो साथ में ही आप ये भी गौर करके चलिएगा कि भाइयों और मित्रों के साथ किसी कामकाज की शुरुआत आपने की थी, कहीं ना कहीं एक पॉज आया, कहीं ना कहीं एक रुकावट आई और हम ये सोचने के ऊपर मजबूर हो गए कि अब कॉस्ट कटिंग की रिक्वायरमेंट है, कुछ चेंजेस की रिक्वायरमेंट है और अगला व्यक्ति उसको स्वीकार नहीं कर पा रहा है, तो हम धैर्य के साथ में उसको समझाएं, स्थितियों से अवगत करवाएं और उसके बाद में ही आगे बढ़ने का प्रयास अगर करते हैं तो ज़्यादा बेहतरी हमारे लिए यहाँ बनी रहेगी। इस बात को आप स्मृतियों में रखकर चलें। तो वहीं महत्वाकांक्षाओं के ऊपर नियंत्रण पूरे तरीके से बना हुआ है। फैसिनेशन से बचने का प्रयास कीजिएगा और जल्दबाजी में किसी भी निर्णय को अपने जीवन में जगह नहीं देनी चाहिए। उच्च शिक्षा के साथ में अगर आपका जुड़ाव और हस्तक्षेप रहा है तो ये दिवस वहां से भी सुखद खबरों को आपके समक्ष लेकर आ सकता है। कर्क राशि, सर्वप्रथम यहां पर आप देखें कि जो एक सबसे महत्वपूर्ण स्थिति धनागमन को लेकर रहती है, किसी व्यक्ति विशेष के अंदर हमारा पैसा अटका हुआ था और वो व्यापारिक रोटेशन के अंदर बहुत अच्छे से नहीं घूम पा रहा था, ये स्थिति वहां आपको आगे बढ़ाएगी। तो साथ में ही कुटुंबी जनों के साथ जो छोटी-छोटी तकरार कई बार परेशान करने वाली होती है, वहां पर भी समाधान की सम्यक स्थितियां आपके सम्मुख मौजूद रहने वाली है।
वाणी संबंधित कामकाज के साथ अगर आपका जुड़ाव रहा है और आप उसमें हायर लेवल की पोजीशंस को अचीव करना चाहते हैं, कन्विंसिंग पावर बहुत अच्छी है, जो भी हमारी अथॉरिटीज रहती है या जो ऊपरी स्तर के अधिकारी रहते हैं उनके सामने कोई भी बातचीत रखनी है, उस लिहाजा इस दिन को आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण और बेहतर कहा जा सकता है। ये एक निर्णायक स्थिति आपके लिए बनी हुई है जिससे कहीं पर भी हम इनकार नहीं कर सकते। हिडन प्रॉब्लम्स उस लेवल पर सताने वाली नहीं रहेंगी। तो वहीं गृहस्थ जीवन का जो सपोर्ट है उसमें थोड़ी सी कमी रह सकती है। डिमांडिंग पोजीशंस सामने आकर आपको परेशान कर सकती है, इस बात को आप स्मृतियों में रखिएगा। सिंह राशि, स्वराशि भाव के भीतर ही चंद्रमा जब विराजमान हो तो व्यक्ति अटमोस्ट कॉन्फिडेंस की पोजीशन के अंदर चलता है। ये प्रथम दृष्टिगोचर स्थिति। तो वहीं दूसरे लेवल के ऊपर आप ये भी नोट करके चलिएगा कि जो गृहस्थ जीवन के साथ में व्यापारिक गतिविधियां चल रही थी या कोई भी निर्णय की प्रवृत्ति उनके साथ में जोड़कर आती है तो आज हम उनकी सलाह को महत्वपूर्ण स्थान देकर चलें, इसी में हमारी सफलता के प्रतिबिंब हैं। तो साथ में ही स्वास्थ्य संबंधी स्तर का बहुत ज्यादा ख्याल रखने की आवश्यकताएं रहेंगी। सजगता के साथ चलें तो वहीं अगर आप किसी भी गंभीर और पुराने रोग से परेशान रहे हैं तो उसमें जो एक तरह से ट्रीटमेंट की पोजीशंस होती है या जो DAINIK बेसिस के ऊपर दवाई आदि लेनी होती है उसमें कोई भी लापरवाही नहीं रहे, इस बात को आप बहुत अच्छे से ध्यान रखें। अवेयरनेस मन के भीतर बहुत गहरे से बैठी हुई है, ये एक बहुत अच्छे संकेत हैं आपके लिए। इसी वजह से जो सिचुएशनल पोजीशंस है और जो सिचुएशनल लीडरशिप वर्किंग अप्रोच के अंदर निकल कर आती है वो पूर्ण रूप से सहयोग देने वाली आपके लिए रहेगी। कन्या राशि, सर्वप्रथम विदेश संबंधी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव और अगर हस्तक्षेप रहा है तो ये दिवस विशेष आपको कुछ बेहतर सूचनाओं के संकेत सम्मुख देकर जा सकता है। प्रथम दृष्टिगोचर स्थिति ये, तो वहीं दूसरे लेवल पर आप ये भी देखिएगा कि रोग संबंधी जो पोजीशंस रहती है उसके अंदर भी आज कहीं ना कहीं सुधार के संकेत आपके लिए रहेंगे। आप अगर किसी भी ऋण को लेना चाहते हैं और उसके बारे में पूरी प्लानिंग कर चुके हैं और उस स्टेप को लेवल अहेड करना है तो आप इनिशिएटिव लेने के लिए जरूर सोच लीजिएगा। ये दिन उस लिहाजा भी आपके लिए सार्थक गतिविधियों के साथ में बना हुआ है। एग्जीक्यूशन के लेवल की ओर आप जा सकते हैं। तो वहीं जो भी महानुभाव एजुकेशन की लाइफ के साथ में जुड़ाव रख रहे हैं उनके लिए ये दिवस विशेष कहीं ना कहीं डिस्ट्रैक्शंस लेकर आ सकता है। उन डिस्ट्रैक्शंस से बचना आज एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी रहेगी। किंतु जब ऐसे डिस्ट्रैक्शंस आए, मन उचाट हो तो व्यक्ति उस समय कुछ देर के लिए अपनी शिक्षा की स्थितियों को, फारिग करे, थोड़ी देर छोड़कर रखे, कुछ और सोचे, क्रिएटिव थॉट प्रोसेस के साथ में चले, या जो भी मनोरंजन का माध्यम उसके पास में मौजूद है उसके साथ स्वयं को एंटरटेन करना चाहिए। रिफ्रेश होकर आप कामकाज की ओर फिर से लग सकते हैं। गृहस्थ जीवन को मोटिवेशन की रिक्वायरमेंट रहेगी। घर परिवार की, प्रोफेशनल लाइफ की जिम्मेदारियां निभाते हुए कई बार उनको एक मोटिवेशन की आवश्यकता रहती है, वो आप पुरजोर तरीके से देकर चलें, जिससे कि ये दिन और ज्यादा सार्थक स्थितियों के साथ रहेगा। तुला राशि, लाभ की प्रवृत्तियां व्यापारिक जीवन के अंदर बहुत अच्छे तरीके से आज समागम लेकर आ रही है, यानी कि बिजनेस में बेनिफिट है। और साथ में ही अगर आप किसी व्यक्ति विशेष के साथ में जुड़कर उसके अनुभवों का फायदा उठाकर कार्य को आगे लेकर जाना चाहते हैं, उस हिसाब से भी इस दिन को बहुत अच्छा कहा जा सकता है। संतान पक्ष की ओर से सुखद खबरें और साथ ही साथ में जो एक गहरा जुड़ाव रहता है जिससे कि जीवन आनंदित स्थितियों के साथ में चल पाए, वो सारी ही पोजीशन आपके लिए बहुत अच्छे तरीके से यहां मौजूद रहने वाली है। इससे हम बिल्कुल भी इनकार नहीं कर सकते। ये भी आप ध्यान रखिएगा कि जो क्षमताओं का आकलन करके कोई भी कमिटमेंट करना होता है बिजनेस लाइफ के अंदर, उस हिसाब से भी इस दिन को आप स्वयं के लिए बहुत अच्छा मानकर चलें। गृहस्थ जीवन की सलाह को दरकिनार नहीं करें तो वहीं विदेश संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में जुड़ाव है और कोई अनजान व्यक्ति आपको ऑफर दे रहा है तो पहले स्थितियों को बहुत अच्छे से टटोला जाए, जांचा जाए, उसके बाद में ही अपने कदमों को सदी हुई चाल के साथ में आगे बढ़ाया जाए तो स्थितियां बेहतर तरीके से नजर आने वाली रहेगी। स्थायित्व संबंधी कोई भी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव या हस्तक्षेप है तो यहां आपके सम्मुख कुछ अच्छी पोजीशंस निकलकर आ सकती है। इस बात को भी आप संकेतक के रूप में लेकर चलिएगा। वृश्चिक राशि, नौकरी पेशा जीवन के साथ में जो प्रबंधन संबंधी स्थितियां होती है या जिस महत्वपूर्ण जिम्मेदारी के साथ में आप चल रहे हैं उसमें कहीं पर भी कोताही न बरतें। दूसरे लोगों के ऊपर उतना ही विश्वास किया जाए जितनी उनकी क्षमताएं हैं या जितना आप उनके ऊपर विश्वास हासिल कर चुके हैं, उसके आगे एक फुल स्टॉप की रिक्वायरमेंट रहेगी। जो भी कामकाज है उसकी कमान स्वयं के हाथ में लेकर रखनी चाहिए। किसी व्यक्ति विशेष के ऊपर इस जगह भरोसा कर रहे हैं, किसी व्यक्ति विशेष के ऊपर दूसरे कार्य में भरोसा कर रहे हैं, किंतु नजर और जो पैनी निगाह होती है वो पूर्ण रूप से मौजूद रहे, ये इस समय की सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकता आपके लिए बनी हुई है। इस बात को आप नोट करके चलें। तो वहीं पर यह बात भी स्मृतियों में रखिएगा कि क्रिएटिव फील्ड के साथ में अगर आपका जुड़ाव और हस्तक्षेप रहा है तो ये समय अंतराल आपको बेहतर सूचनाएं दे सकता है, जिससे कि आगे आने वाली पोजीशंस में लाभ की स्थितियां बहुत अच्छे से बनी रहे।
व्यापारिक जीवन के अंदर किसी व्यक्ति विशेष के साथ में अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो आज के दिन थोड़ा सा इंतजार करके चलना चाहिए। स्वास्थ्य संबंधी स्तर में माता और पिता के स्वास्थ्य का ज्यादा ख्याल रखिएगा। अगर आप उनसे दूर हैं तो चर्चा होती रहे, बातचीत होती रहे, मन में संतोष की स्थितियां व्याप्त रहे, ये भी एक निर्णायक प्रवृत्ति आज की है आपके लिए। तो वहीं धनु राशि, भाग्य का सहयोग बहुत अच्छे तरीके से आज मिला हुआ है, तो इसी वजह से नौकरी पेशा जीवन के अंदर कोई भी नया ऑफर आ रहा है या कोई व्यक्ति विशेष हमारे हुनर के बलबूते हमको कार्य की ओर एक तरह से जोड़ना चाहता है और मन माफिक अर्थ प्रयोजन भी हमारे लिए पूरे तरीके से सामने आ रहे हैं, तो उस पोजीशन को एक्सेप्ट करना चाहिए। व्यापारिक जीवन के अंदर इस बात को आप बहुत अच्छे से ध्यान रखकर चलिएगा कि जो पराक्रम की स्थितियां हैं, जो एक प्रोएक्टिव अप्रोच होती है, वो आपको बेनिफिट देने वाली रहेगी। तो वहीं समय अनुशासन मांग रहा है, इस अनुशासन की पोजीशन के साथ में आपको निरंतर तौर के ऊपर चलना चाहिए। विदेश संबंधी स्तर के ऊपर आप रह रहे हैं और हायर एजुकेशन को वहीं से आगे बढ़ा रहे हैं, अब लगता है कि कामकाज की भी साथ में रिक्वायरमेंट है, या आप जो है स्वदेश में ही स्टडीज कर रहे हैं और लग रहा है कि कुछ न कुछ आजीविका के माध्यम खोजने पड़ेंगे। हुनर ईश्वर प्रदत्त है और अब अगर उसको इस्तेमाल करके हम खुद के लिए बेहतर स्थितियां निर्मित कर सकते हैं तो उस और भी गंतव्यशील जरूर होना चाहिए। क्षमताओं के अंदर निरंतर तौर के ऊपर वृद्धि रहेगी तो वहीं पर गृहस्थ जीवन का अपेक्षित सहयोग भी आपके लिए बना हुआ है। आध्यात्मिक चेतनाओं की ओर जो भी महानुभाव अग्रसर हैं, स्पिरिचुअल प्रोग्रेस की ओर आप जा रहे हैं, तो ये दिन उस लिहाजा भी एक अच्छी अप्रोच लेकर आ रहा है। मकर राशि, किसी भी नए कामकाज की शुरुआत करने से आपको पूर्ण रूप से आज बचना चाहिए। लोभ और लालच की पोजीशंस में कहीं पर भी हम खुद को फैसिनेशंस के साथ में इंक्लूड करने वाले नहीं हो, ये ध्यान रखें। कई बार कॉम्पिटिटिव अप्रोच व्यक्ति के मन में एक तरह से जेलसी को पैदा करने वाली होती है और आपसे कोई भी इस तरह की जेलसी रखने वाला व्यक्ति विशेष है तो उसके सामने बहुत धैर्य के साथ में पेश आएं और कहीं पर भी कोई एंगर की पोजीशंस के साथ में नहीं चलें। ये इस दिन का एक महत्वपूर्ण संकेत है आपके लिए। रिसर्च संबंधी कामकाज के अंदर ये दिन बेहतर जुड़ाव को क्रिएट करने वाला रहेगा, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। तो आप ये भी ध्यान रखिएगा कि कोई भी ऐसे मामलात चल रहे थे जिनकी वजह से लंबे समय से परेशानी थी, किसी व्यक्ति विशेष से हमको ईगो साइडलाइन रख के सिर्फ बातचीत करनी है, थोड़ा सा झुकना है, अपनी मेंटल टेंशन भी कम की जा सकती है और उस व्यक्ति विशेष के साथ में संबंध भी बहुत अच्छे से स्थापित किए जा सकते हैं। उन दोनों ही स्तर के ऊपर आज आपको कार्य जरूर करना चाहिए। इस बात को आप नोट करके चलिएगा। ये एक स्पेसिफिक क्लैरिटी यहां बनी हुई है।
तो वहीं कुंभ राशि, व्यापारिक जीवन के अंदर जो पिछले ढाई तीन दिनों से एक रुकावट थी, बाधा थी या कोई भी नए संकेत नहीं मिल पा रहे थे, यहाँ आकस्मिक तौर के ऊपर कुछ ऑफर आपके सामने आ सकते हैं, उस बारे में आप ज़रूर विचार कीजिएगा। तकनीक संबंधी कामकाज में अगर आपका जुड़ाव रहा है तो वहाँ पर भी कुछ बेटर इंडिकेशंस रहेंगे। अपने कामकाजी जीवन में अनुशासन को बहुत अच्छे से अपनाकर चलने की कोशिश आपको करनी चाहिए। तो वहीं विश्वास और आत्मविश्वास के भीतर कहीं पर भी कमी नहीं है। और जब विश्वास, आत्मविश्वास की स्थितियां सामने हो और किसी व्यक्ति से एक कन्विंसिंग अप्रोच के अंदर हमको मिलना हो तो वहां पर भी हम गंतव्यशील हो सकते हैं। इस बात को भी आप स्मृतियों में रखिएगा। वाक पटुता बहुत अच्छे से साथ बनी हुई है तो वाणी संबंधित कामकाज में भी एक गहरा जुड़ाव आपका रहेगा। गृहस्थ जीवन को मोटिवेट करते हुए चलें तो वहीं कोई भी बाधा उनके कामकाज के अंदर आ रही है और हमारे एक तरह से सर्किल के अंदर है उसका सॉल्यूशन खोजना, तो हमको वहां इनिशिएटिव जरूर लेना चाहिए। मीन राशि, सर्वप्रथम आप यहां अपने स्वास्थ्य का सबसे ज्यादा ख्याल रखें। मन के भीतर निराशाओं को बिल्कुल भी हावी नहीं होने दें। एक दिन के अंदर ही पूरे जीवन को तोल के रख देना और उसके आधार के ऊपर निर्णय बनाना, ये कहीं ना कहीं गफलत भरी प्रवृत्ति है, उससे आप स्वयं को दूर रखिएगा। विदेश संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव है, ये दिन अच्छे संकेत लेकर आएगा, किंतु नौकरी पेशा जीवन के अंदर हल्के फुल्के संघर्ष, मानसिक स्तर के ऊपर चिंताएं और भावी भविष्य को लेकर जो प्रश्न चिन्ह कई बार परेशान करते हैं वो हावी रहेंगे। तो आपको एक लॉन्गर टर्म की अप्रोच के अंदर अपनी प्लानिंग के बारे में भी जरूर विचार करना चाहिए। ये भी इस दिन का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य मात्र है। तो ये था 2 मई 2020 का dainik rashifal. हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ समय दर समय हाजिर और उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद और हृदय से आभार।